पोस्ट हार्वेस्टिंग वेस्ट हमारे यहाँ किसानों के लिए बड़ी चुनौती है। अब उसको वेस्ट को वेल्थ में कन्वर्ट कर देंगे तो किसान भी सक्रिय रूप से हमारा साथी बनकर के भागीदार बन जाएगा। ऐसे में लॉजिस्टिक्स और स्टोरेज की व्यवस्था को बढ़ावा, उसे विस्तार देते रहना बहुत जरूरी है। सरकार इसमें काफी कुछ कर रही है, लेकिन हमारा जो प्राइवेट सेक्टर है उसे भी इस क्षेत्र में अपना योगदान बढ़ाना होगा। और मैं बैंकिंग सेक्टर को भी कहूंगा, बैंकिंग सेक्टर भी हमारे प्रायोरिटी लेंडिंग में इन सारी चीजों को कैसे बल दें, टारगेट कैसे तय करें, उसका मॉनिटरिंग कैसे करें। अगर हम बैंकों के द्वारा इस क्षेत्र में अगर धन मुहैया कराएंगे तो हमारे प्राइवेट सेक्टर के छोटे-छोटे लोग भी बहुत बड़ी मात्रा में इस क्षेत्र में आएंगे। मैं एग्रीकल्चर क्षेत्र में मौजूदा प्राइवेट प्लेयर से कहना कि इससे भी वो अपनी प्राथमिकता से रखें। साथियों, एग्रीकल्चर में इनोवेशन और packaging दो ऐसे क्षेत्र हैं जिन पर और ज्यादा ध्यान दिए जाने की जरूरत है। आज दुनिया में कंज्यूमरिज्म बढ़ रहा है तो packaging और branding इसका बहुत महत्व है। फलों की packaging में हमारे कॉर्पोरेट हाउसेज को, एग्री स्टार्टअप्स को बड़ी संख्या में आगे आना चाहिए। इसमें भी जो एग्री वेस्ट होता है उससे बेस्ट packaging कैसे की जा सकती है, उस और उन्हें ध्यान देना चाहिए। वो इसमें किसानों की मदद करें और इस दिशा में अपनी योजनाएं बनाएं। भारत में फूड प्रोसेसिंग और इथेनॉल में निवेश की बहुत संभावनाएं बन रही हैं। सरकार इथेनॉल की 20% ब्लेंडिंग का लक्ष्य लेकर चल रही है। एश्योर मार्केट है। 2014 से पहले जहां 1-2% इथेनॉल ब्लेंडिंग होती थी, वहीं अब ये 8% आसपास पहुंच चुकी है। इथेनॉल ब्लेंडिंग को बढ़ाने के लिए सरकार काफी इंसेंटिव दे रही है। इस क्षेत्र में भी हमारे व्यापारी जगत आगे आए, हमारे बिजनेस हाउसेस आगे आए।